Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So आज का हमारा सिक्स्थ लेक्चर होगा on research methodology for your upcoming Savitribai Phule Pune University for your PhD entrance examination. तो मैं आपको बता दूं, इस यूनिवर्सिटी के PhD entrance examination के लिए एप्लीकेशन फॉर्म ऑनगोइंग है। लास्ट डेट है थर्टीथ सितंबर। थर्टीथ सितंबर के पहले पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपके फिलअप करना है। उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं, जैसे कि हम टाइप्स ऑफ रिसर्च स्टडी कर रहे हैं research methodology में, सो हमने प्रीवियस लेक्चर में Qualitative and Quantitative Research के पार्ट वन पर कुछ इंपॉर्टेंट MCQ सॉल्व कर लिए थे और आज के इस सेशन में हम Qualitative and Quantitative Research के पार्ट टू पर इंपॉर्टेंट MCQs डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि हमारे कुछ कॉन्सेप्ट जो है उस लेक्चर में हमारे प्रीवियस लेक्चर में रह गए थे, तो आज के इस लेक्चर में मैंने यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करी हूँ। तो अच्छे तरीके से इस वीडियो को देख लीजिएगा। और उसी के साथ साथ जैसे कि आपको पता है, Savitribai Phule Pune University के PhD entrance examination की जो डेट है वो है आपकी सिक्स्थ ऑफ नवंबर, यानी one and half month remaining है आपके प्रिपरेशंस के लिए। सो जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन पर, research methodology पर हम आपको कंप्लीट कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें यहाँ पर हम आपको लाइव मराठी में Crash Course प्रोवाइड करते हैं। देन आपको लाइव लेक्चर देखने मिलेंगे मराठी में। देन उसके बाद वीडियो लेक्चर्स जो है हमारे वीडियो लेक्चर्स हैं, नोट्स है। देन उसके बाद आपको रिविजन पीडीएफ देखने मिलेगा, जिसमें 1500 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने कवर कर रखा है। तो यहाँ पर सब कुछ आपको प्रोवाइड कर रहे हैं हम विद अ मिनिमम प्राइस। और यहाँ पर ये जो कोर्स है, कोर्स के यहाँ पर हम आपको 100% गारंटी देते हैं कि हमारे कोर्स एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और यहाँ पर आपको पास करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लेते हैं। तो हम आपको इतना प्रिपेयर करवा देते हैं कि आप पासिंग मार्क्स तक मार्क्स स्कोर कर सको। तो याद रखना है, आपको पास करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हमारी होती है। बस आपको कोर्स को परचेस करना होगा। परचेस करने के लिए स्क्रीन पर जो नंबर नजर आ रहा है उस पर व्हाट्सएप के थ्रू आपको हमें कॉन्टैक्ट करना है, या फिर आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो, जिसके लिए लिंक मैंने आपके साथ नीचे comment section as well as description box में शेयर कर रखा है। So that's it and let's begin with the video. मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में बता दिया कि हमारे कोर्स से रिलेटेड, सो यहाँ पर हम शॉर्ट में मैं आपको डिटेल में बता दूं, जैसे कि मैंने आपको बता दिया research methodology पर हम आपको complete course प्रोवाइड करते हैं, जैसे वीडियो लेक्चर्स है, थ्योरी और एमसीक्यूज दोनों वीडियो लेक्चर्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं। थ्योरी से आपके कॉन्सेप्ट्स को हम बिल्ड करवाते हैं और उसी के साथ साथ एमसीक्यूज, एमसीक्यूज से हम आपको सारे ट्रिक्स बताते हैं कि आपको किस तरीके से ट्रिक्स यूज़ कर कर एमसीक्यूज को सॉल्व करना है। नोट्स काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में नोट्स है। नोट्स में हमने ऐसे पॉइंट्स भी कवर कर रखे हैं जो कि आपके इंटरव्यू में आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। उसी के साथ साथ मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट से आपकी प्रैक्टिस होती रहती है, आपको पता लगता है कि आपकी कितनी प्रिपरेशंस हुई है, कितनी और आपकी प्रिपरेशंस बाकी हैं। एंड 1500 प्लस MCQs रिविजन पीडीएफ, जिसमें इस पीडीएफ में हमने 1500 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर कर रखे जो कि सेंट्रल और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में पूछे ही गए थे। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस कंटेंट से ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बता दिया, 100% गारंटी के साथ कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करते हैं। सो आपको आपको सारी आपकी पास करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी होती है, तो आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए आपकी प्रिपरेशंस को स्टार्ट करनी है। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आपको व्हाट्सअप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है, नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा, याद रखिएगा व्हाट्सअप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है। और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने की लिंक मैंने आपके साथ comment section as well as description box में भी प्रोवाइड कर रखी है, जिससे कि आप वन क्लिक में ही वहाँ से हमारे ऐप के पर वन क्लिक पर से ही हमारे स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर पाओगे। So that's it and let's begin with the video.
In dollars. Revenue means किसी भी कंपनी का मान लो उस पर्टिकुलर मंथ में कितना प्रॉफिट हुआ है। अब मान लो एक कंपनी है, उस कंपनी को एक पर्टिकुलर मंथ में सेवेंटी थाउजेंड डॉलर्स का प्रॉफिट हुआ है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो सेवेंटी थाउजेंड ये एक नंबर इंडिकेट कर रहा है जिसको आप काउंट कर सकते हो। और क्वांटिटेटिव रिसर्च में भी जो आपके पास डेटा होता है और क्वांटिटेटिव डेटा जो होता है वो नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा और ऑप्शन है this is an example of quantitative data. Then आपके पास ऑप्शन बी है seventy percent people are literate. तो यहाँ पर सेवेंटी जो है अगेन ये आपको एक नंबर इंडिकेट कर रहा है, नंबर बता रहा है कि सेवेंटी परसेंट जो लोग हैं लिटरेट है, मीन्स पढ़े लिखे हैं, एजुकेटेड है। तो सेवेंटी परसेंट पीपल आर लिटरेट ये भी आपका क्वांटिटेटिव डेटा का एग्जाम्पल हो जाएगा। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट है। Then option C audio, pictures and text. Audio, pictures and text को आप नंबर्स के फॉर्म में नहीं रिप्रेजेंट कर सकते हो। So audio, picture and text ये सारे आपके क्वालिटेटिव रिसर्च के एग्जाम्पल होंगे और क्वालिटेटिव डेटा के एग्जाम्पल होंगे, not quantitative data. So quantitative data का एग्जाम्पल आपको ऑप्शन ए और बी में गिवन है, बट इस क्वेश्चन में हमें क्या पूछ रहा है कि क्वांटिटेटिव डेटा का एग्जाम्पल हमें किस ऑप्शन में गिवन नहीं है। सो वो होगा आपका ऑप्शन सी। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए एंड बी दोनों भी इनकरेक्ट हो जाएगा and option C here is the right answer. Audio, pictures and text ये तीनों भी आपके क्वालिटेटिव डेटा का एग्जाम्पल हो जाएगा, not quantitative data. Next question, which research is used to study social and cultural phenomena. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि हम कौन से रिसर्च का यूज करेंगे अगर हमको सोशल एंड कल्चरल फिनोमेना के बारे में स्टडी करना हो तो। अब सोशल फिनोमेना क्या होता है? सोशल फिनोमेना मीन्स आप, आपको किसी सोसाइटी के बारे में स्टडी करना है तो आप क्या करोगे, उस सोसाइटी की बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन लोगे, उनकी हिस्ट्री फाइंड आउट करोगे। आप ये देखोगे कि उस सोसाइटी में जो रहने वाले लोग हैं उनका एजुकेशन लेवल क्या है, क्या वो एजुकेटेड होते हैं। ओके, देन आपके पास नेक्स्ट वर्ड है कल्चरल। कल्चरल मीन्स कल्चर, जैसे इंडियन कल्चर, वेस्टर्न कल्चर, इन सारे कल्चर्स के बारे में रिसर्चर को अगर स्टडी करना है तो रिसर्चर क्या करेंगे, वहां के लोगों का कल्चर देखेंगे, उन लोगों को ऑब्जर्व करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, उनका इंटरव्यूज लेंगे और उसके थ्रू डेटा को कलेक्ट करेंगे। अब कल्चरल फेनोमेना जो क्या कल्चर्स के बारे में आप स्टडी कैसे करोगे? अब मुझे इंडियन कल्चर के बारे में स्टडी करना है तो मैं क्या करूँगी, इंडियन कल्चर के बारे में स्टडी करना है तो मैं इंडिया के लोगों को ऑब्जर्व करूँगी, इंडिया में जाकर उन लोगों का इंटरव्यू लूँगी, उनकी ड्रेसिंग स्टाइल कैसी होती है, उनकी ईटिंग हैबिट कैसी होती है, वो कौन से वे, वे ऑफ लाइफ कैसा होता है, वो कैसे अपनी लाइफ को स्पेंड करते हैं, उनका म्यूजिक क्या होता है। तो ये सारी चीजें मैं उनको ऑब्जर्व करूँगी और या फिर उनसे इंटरव्यूज के थ्रू जानूँगी। तो यहाँ पर सोशल एंड कल्चरल फिनोमेना के बारे में अगर आपको स्टडी करना है तो आपको वहाँ के लोगों को ऑब्जर्व करना होता है, उनका इंटरव्यू लेना होता है और उसके थ्रू आप डेटा को कलेक्ट करते हो। तो इसी तरीके से आप क्वालिटेटिव रिसर्च में आपके ऑब्जर्वेशंस और इंटरव्यूज के थ्रू आप डेटा को कलेक्ट करते हो, इसलिए आप ये स्टडी परफॉर्म करने के लिए क्वालिटेटिव रिसर्च का यूज करोगे। देन क्वांटिटेटिव रिसर्च क्या होती है, जिसमें आपके पास ऑलरेडी डेटा अवेलेबल होता है और जो कि आपके पास नंबर्स के फॉर्म में डेटा प्रेजेंट होता है। तो इसमें आप कोई ऑब्जर्वेशंस नहीं करते हो, ना ही इंटरव्यूज परफॉर्म करते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपको ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option A, qualitative research. Next question, qualitative research has more emphasis on. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि क्वालिटेटिव रिसर्च किस चीज पर ज्यादा फोकस करता है। एम्फेसिस मीन्स फोकस और यू कैन से इम्पोर्टेंस, कि क्वालिटेटिव रिसर्च किस चीज पर ज्यादा इंपॉर्टेंस, किस चीज को ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है और किस चीज पर फोकस करता है, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो जैसा कि हमने कल के लेक्चर में देखा, क्वालिटेटिव रिसर्च जो होती है वो इंडक्टिव नेचर की होती है, जिसको हम कहते हैं आईपीजी, मीन्स आप I for inductive, P for particular observations and G for journal theory. Particular observations के थ्रू आप जर्नल थियोरी देते हो, जर्नल थियोरी डेवलप करते हो। सो क्वालिटेटिव रिसर्च का मेन एम यही होता है कि किसी थियोरी को डेवलप करे और डिस्कवर करे। So qualitative research is related with discoveries, that's why यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। देन हम ऑप्शन सी देखेंगे, इन्वेस्टिगेटिंग हाइपोथेसिस। इन्वेस्टिगेटिंग का मतलब क्या होता है कि एग्जामिन करना, एग्जामिन करना, उसको एनालाइज करना, हाइपोथेसिस को ऑब्जर्व करना। जैसे कि हमने देखा था क्वांटिटेटिव रिसर्च, क्वांटिटेटिव रिसर्च जो होती है आपकी वो डीजीपी होती है, D, D for deductive, G for journal theory और पी फॉर प्रूफ। आप क्या करते हो क्वांटिटेटिव रिसर्च में, जर्नल थियोरी आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल होती है, बस उस, उस थियोरी को आपको प्रूफ करना होता है। तो आप क्या करते हो, हाइपोथेसिस ले डाउन करते हो, उस हाइपोथेसिस को ऑब्जर्व करते हो और थियोरी को प्रूफ करने की कोशिश करते हो। सो प्रूफ और इन्वेस्टिगेटिंग हाइपोथेसिस, ये दोनों भी ऑप्शन आपके क्वांटिटेटिव रिसर्च से रिलेटेड होंगे, not with qualitative research. That's why यहाँ पर आपको ऑप्शन बी और सी ये दोनों भी ऑप्शन इनकरेक्ट हो जाएंगे और यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, discovery. So qualitative research has more emphasis on discoveries. Next question.
Historical research is an example of. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि हिस्टोरिकल रिसर्च किस रिसर्च का एग्जाम्पल होगी। अब हिस्टोरिकल रिसर्च होती क्या है, पहले आपको ये पता होना चाहिए। हिस्टोरिकल रिसर्च वो रिसर्च होती है जिसमें रिसर्च ऑफ पास्ट इवेंट्स के बारे में स्टडी करते हैं। अब जैसे नेम में ही मीनिंग है हिस्ट्री, आपने स्कूल में भी सब्जेक्ट पढ़ा होगा हिस्ट्री। हिस्ट्री में आप क्या पढ़ते हो कि जो भी पास्ट इवेंट्स हो चुके हैं उनके बारे में आप स्टडी करते हो। हिस्ट्री होती है कोई सोसाइटी से रिलेटेड होता है, सो हिस्ट्री में आप पास्ट इवेंट्स के बारे में स्टडी करते हो। सो आपको हिस्ट्री में जो भी इंफॉर्मेशन दी गई होती है वो आपको मैप्स के फॉर्म में दी गई होती है और पिक्चर्स के फॉर्म में, और you can say recorded data होता है। ओके, सो ये सारे फॉर्म में आपके पास डेटा होता है हिस्टोरिकल रिसर्च में। और उसी तरीके से आपके पास क्वालिटेटिव रिसर्च में भी जो डेटा होता है वो पिक्चर्स, मैप्स, टेक्स्ट और रिकॉर्डेड डेटा, इस तरीके से आपका क्वालिटेटिव रिसर्च में डेटा होता है। सो हिस्टोरिकल रिसर्च जो होती है वो आपकी क्वालिटेटिव रिसर्च की एग्जाम्पल होगी। देन यहाँ पर आपको ऑप्शन ए गिवन है क्वांटिटेटिव रिसर्च। क्वांटिटेटिव रिसर्च कौन सी रिसर्च होती है जिसमें आपके पास जो भी डेटा होता है वो सिर्फ और सिर्फ नंबर्स के फॉर्म में डेटा हो। सो क्वांटिटेटिव रिसर्च में ना ही आपके पास डेटा मैप्स के, पिक्चर्स के, रिकॉर्डेड डेटा इस कोई भी फैक्टर्स के फॉर्म में नहीं होता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B applied research. Applied research क्या होती है जिसमें आप कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम को और कोई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हो। तो अप्लाइड रिसर्च और हिस्टोरिकल रिसर्च ये दोनों एक दूसरे से बहुत डिफरेंट है, इनमें कोई भी सिमिलैरिटीज नहीं है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। So historical research is it is an example of qualitative research. So यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C. Next, which of the following research is loosely structured. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सी रिसर्च ऐसी होती है जो लूजली स्ट्रक्चर्ड होती है। लूजली स्ट्रक्चर्ड मीन्स जिसमें आप कोई स्ट्रक्चर फॉलो नहीं करते हो, ना कोई स्टेप्स फॉलो करते हो और ना ही कोई प्रोटोकॉल फॉलो करते हो। आप रैंडमली उस रिसर्च को किसी भी स्टेप में आप कैसे भी परफॉर्म करोगे। सो वो कौन सी रिसर्च होती है हमें ये फाइंड आउट करना है। सो हम वन बाय वन ऑप्शंस देखेंगे। पहले आपको यहाँ पर ऑप्शन ए गिवन है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च क्या होती है जिसमें आप cause and effect relationship find out करते हो। ये पक्का रहता है आपका कि मैं कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप ही फाइंड आउट करूंगी। यहाँ पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल का क्या इफेक्ट हो रहा है डिपेंडेंट वेरिएबल पर, और इन दोनों वेरिएबल्स के बीच में कैसा रिलेशनशिप है आप ये देखते हो। अब मान लो मुझे ये देखना है यहाँ पर कि वाटर जो है आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल, वाटर का क्या इफेक्ट हो रहा है प्लांट की ग्रोथ पर।
मुझे ये देखना है कि मैं अगर प्लांट को वाटर ज्यादा दूंगी तो प्लांट की ग्रोथ क्या ज्यादा होंगी या फिर कम होंगी। सो मैं यहाँ पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल का इफेक्ट देख रही हूँ डिपेंडेंट वेरिएबल पर। सो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च आपकी, इससे पता चलता है कि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च आपकी स्ट्रक्चर्ड होती है, क्योंकि हम बस इंडिपेंडेंट वेरिएबल का इफेक्ट देख रहे हैं डिपेंडेंट वेरिएबल पर। बट इस क्वेश्चन में हमें लूजली स्ट्रक्चर का है, जिसमें आप कोई स्ट्रक्चर और स्टेप्स फॉलो नहीं करते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपको ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। देन हम ऑप्शन सी देखेंगे, क्वांटिटेटिव रिसर्च। क्वांटिटेटिव रिसर्च में आप क्या करते हो, आपके पास ऑलरेडी डेटा अवेलेबल होता है, आप उस डेटा के बाद आप कुछ स्टेप्स फॉलो करते हो और आप उस डेटा को और उस थ्योरी को प्रूव करने की कोशिश करते हो। अब मान लो आपके पास एक थ्योरी है, थ्योरी पर आप हाइपोथेसिस ले डाउन करते हो। हाइपोथेसिस ले डाउन करने के बाद आप उस हाइपोथेसिस को ऑब्जर्व करते हो, एनालाइज करते हो, एंड देन आपके ऑब्जर्वेशंस पर बेस्ड, आपके एनालिसिस पर बेस्ड आप उस थ्योरी को प्रूव करते हो कि वो थ्योरी सही या फिर इनकरेक्ट है। ओके, तो ऐसे इसी तरीके से आप क्वांटिटेटिव रिसर्च में स्टेप्स फॉलो करते हो और कुछ स्ट्रक्चर फॉलो करते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपको ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन यहाँ पर आपको ऑप्शन बी गिवन है क्वालिटेटिव रिसर्च। यस, यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B qualitative research, because qualitative research में आप क्या करते हो, आपके ऑब्जर्वेशंस पर बेस्ड आप कोई चीज को ऑब्जर्व करते हो और जर्नल थ्योरी देते हो। सो, हर लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू अलग होता है, हर रिसर्चर का पॉइंट ऑफ व्यू अलग होता है, उनके ऑब्जर्वेशंस अलग होंगे। सो, सबके अलग अलग ऑब्जर्वेशंस होंगे और उनकी थ्योरी वो ऑब्जर्वेशंस पर बेस्ड वो थ्योरी देते हैं। सो वो कैसे भी रिसर्च करेंगे, वो इस एक ही पैटर्न में फॉलो नहीं करेंगे, एक ही प्रॉपर स्टेप्स फॉलो नहीं करते हैं क्वालिटेटिव रिसर्च में रिसर्चर। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B qualitative research. Qualitative research जिसमें आप कोई स्ट्रक्चर और ना ही कोई स्टेप्स फॉलो करते हो। Then next question, sample size is generally large in. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि सैंपल साइज जो होती है हमारी कौन सी रिसर्च में लार्ज होती है। अब सैंपल साइज क्या होता है, तो आपके लिए एक न्यू वर्ड है सैंपल। सैंपल क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए। सैंपल आपकी जो पॉपुलेशन होती है उस पॉपुलेशन का कुछ पार्ट और यू कैन से पॉपुलेशन का सबसेट, उसे हम कहते हैं सैंपल। अब सैंपल और पॉपुलेशन क्या होता है, सैंपल क्या होता है, ये हम आगे आने वाले लेक्चर्स में और डीप में स्टडी करेंगे बिकॉज ये बहुत वास्ट टॉपिक होता है। सो आप लेक्चर बस देखते जाइए, आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि सैंपल पॉपुलेशन आगे आने वाले लेक्चर में मैं आपको समझा दूंगी। बस ये क्वेश्चन में आपको इतना समझना है कि सैंपल क्या होता है, पॉपुलेशन का कुछ पार्ट और पॉपुलेशन का सबसेट। अब हम देखते हैं कि सैंपल साइज आपकी कौन से रिसर्च में लार्ज होती है।
अब जैसे कि क्वालिटेटिव रिसर्च, क्वालिटेटिव रिसर्च में रिसर्चर ऑब्जर्व करते हैं लोगों को और यू कैन से इंटरव्यूज लेते हैं। तो इंटरव्यू लेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, तो सारे लोगों को ऑब्जर्व नहीं करेंगे, सारे लोगों से जितनी पॉपुलेशन सबसे इंटरव्यू नहीं लेंगे, जो भी एक्सपर्ट्स होंगे उनसे 4 और 5 लोगों से इंटरव्यूज लेंगे मान लो, और उन लोगों से डेटा को कलेक्ट करेंगे और डेटा जो मिल रहा है उसके बेसिस पर थियरी डेवलप करेंगे। सो, जो क्वालिटेटिव रिसर्च होती है, क्वालिटेटिव रिसर्च में जनरली आपके पास जो सैंपल साइज होता है वो लार्ज नहीं होता है बल्कि स्मॉल होता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B quantitative research, so यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वांटिटेटिव रिसर्च में आपका जो सैंपल साइज होता है वो जनरली लार्ज होता है, because as you know quantitative research जो होती है आपके इसमें सारा डेटा आपके पास नंबर्स के फॉर्म में होता है, और क्वांटिटेटिव रिसर्च में आपको जो आपके पास थियोरी होती है आपको उस थियोरी को प्रूव करना होता है हाइपोथेसिस ले डाउन कर कर। अब मान लो मैंने यहाँ पर एक हाइपोथेसिस ले डाउन किया है कि एक मेडिसिन है, वो मेडिसिन कैंसर को क्योर कर रही है। अब मैं क्या करूंगी, मेरा सैंपल साइज लार्ज लूंगी ये देखने के लिए कि जो मैं मेडिसिन है ये मेडिसिन के सच में कैंसर को क्योर कर रही है या फिर नहीं। तो मैं यहाँ पर एनालिसिस करूंगी, ऑब्जर्व करूंगी, उन लोगों को एनालाइज करूंगी, ऑब्जर्व करूंगी, और अगर मैंने ये पाया कि 90% लोग ये मेडिसिन लेने से उनमें कैंसर डिसीज क्योर हो रही है, तो वो थ्योरी आपकी प्रूव हो जाती है। सो क्वांटिटेटिव रिसर्च आपकी कब प्रूफ हो जाती है कि वो सही है वो थ्योरी, जब आपका नंबर ज्यादा हो। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो 90, 90 इंडिकेट कर रहा है कि 90% लोग, 90% लोगों ने ये मेडिसिन लिया और वो क्योर हो गए हैं। सो जितना ज्यादा आपका सैंपल साइज ज्यादा होगा क्वांटिटेटिव रिसर्च में, उतनी ज्यादा आपकी थियोरी वैलिड होंगी। सो इसलिए क्वांटिटेटिव रिसर्च में जनरली सैंपल साइज आपका लार्ज होता है। दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B quantitative research. Next, focus groups are used to collect. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि फोकस ग्रुप मेथड हम कौन से डेटा को कलेक्ट करने के लिए यूज करते हैं। अब फोकस ग्रुप क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए। फोकस ग्रुप आपके लिए अगेन एक नया वर्ड है। फोकस ग्रुप आप देख रहे हो ये दो वर्ड से मिलकर बना है, फोकस एंड ग्रुप्स। ग्रुप्स क्या होता है पहले हम वो देखेंगे। ग्रुप जैसे कोई चीज है जो दो से ज्यादा होती है और कोई दो से ज्यादा लोग भी होते हैं तो हम उनको कहते हैं ग्रुप। अब ग्रुप में क्या होता है, एक टॉपिक, कोई एक टॉपिक पर बात होती है और सारे लोगों का फोकस उस टॉपिक पर होता है, इसलिए हम उसको कहते हैं फोकस ग्रुप। अब फोकस ग्रुप में, फोकस ग्रुप में अब मान लो एक टॉपिक है उस पर डिस्कशन हो रहा है। अब रिसर्च में कैसा होता है, अब मान लो कोई कंपनी है और वो कंपनी एक न्यू फोन लॉन्च कर रही है।
तो ये कंपनी क्या करेगी, पहले तीन से चार लोगों का एक ग्रुप बनाएँगी और उस ग्रुप में जो फोन लॉन्च हो रहा है उसके बारे में डिस्कशन होगा कि वो जो फोन लॉन्च हो रहा है उसकी क्वालिटी कैसी है, कैमरा क्वालिटी कैसी है, पिक्सल और यू कैन से स्टोरेज कैसा है, बैटरी कैसी है, सो बैटरी लॉन्ग लास्टिंग है या नहीं। सो ये सारी चीजें जो फोन से रिलेटेड है उसकी क्वालिटी को और कैसे इंप्रूव कर सके, ये सारा डिस्कशन उस ग्रुप में होता है। सो उसे हम कहते हैं फोकस ग्रुप। सो यहाँ पर जो भी डिस्कशन होगा इस ग्रुप में, वो जो भी डिस्कशन होगा रिसर्चर का, तीन से चार लोगों का ग्रुप में जो भी डिस्कशन होगा, वो सारा जो उनको डेटा मिलेगा it is in the form of text और वर्ड्स। और कौन सी रिसर्च में हमें डेटा वर्ड और टेक्स्ट के फॉर्म में मिलता है, वो होता है आपका क्वालिटेटिव डेटा। क्वालिटेटिव रिसर्च में आपके पास जो भी डेटा होता है वो टेक्स्ट, वर्ड्स और पिक्चर के फॉर्म में होता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A qualitative data. Then यहाँ पर आपको ऑप्शन बी गिवन है क्वांटिटेटिव डेटा। क्वांटिटेटिव रिसर्च में आपके पास जो भी डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में होता है, ना कि टेक्स्ट और वर्ड्स के फॉर्म में। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C experimental data. Experimental data में आप cause and effect relationship find out करते हो between independent variable and dependent variable. और एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आपको जो भी रिजल्ट्स आते हैं वो भी आपके नंबर्स के फॉर्म में सारे रिजल्ट आते हैं, ना कि टेक्स्ट और वर्ड्स के फॉर्म में। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option A qualitative data. Next, which of the following are the characteristics of qualitative research? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि क्वालिटेटिव रिसर्च के कैरेक्टरिस्टिक्स हमें किस ऑप्शन में गिवन है। सो, यहाँ पर आपके लिए फर्स्ट ऑप्शन आपको गिवन है describe the situations. So qualitative research जो होती है किसी भी टॉपिक को, किसी भी सिचुएशन को डिस्क्राइब करती है। अब मान लो आपके पास एक टॉपिक है कोविड नाइनटीन वायरस। तो ये एक टॉपिक है आपके पास। सो इस टॉपिक को क्वालिटेटिव रिसर्च डिस्क्राइब करती है, उस पर्टिकुलर सिचुएशन को क्वालिटेटिव रिसर्च डिस्क्राइब करती है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B it is exploratory. So यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। सो क्वालिटेटिव रिसर्च में अब मान लो ये आपके पास कोविड नाइनटीन एक टॉपिक है जो कि एक न्यू डिसीज जब आई होंगी, सो रिसर्चर ने पहले इस पर आ, उस टॉपिक को एक्सप्लोर किया होगा, ये जाना होगा कि वो टॉपिक है क्या, वो डिसीज है क्या, उसको अंडरस्टैंड करा होगा, पहले उसको एग्जामिन करा होगा। सो क्वालिटेटिव रिसर्च जो होती है आपकी एक्सप्लोरेटरी होती है। देन ऑप्शन डी आपको गिवन है results are present in tables and graphs. So यहाँ पर आपको ऑप्शन डी इनकरेक्ट हो जाएगा बिकॉज ऑप्शन डी जो है आपका ये क्वांटिटेटिव uh, रिसर्च का कैरेक्टरिस्टिक्स है, not qualitative research. Because quantitative research में आपके पास जो भी डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में होता है। अब जब भी आपके पास नंबर्स के फॉर्म में डेटा होगा सो आप उसको टेबल्स या फिर ग्राफ्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हो।
ना कि क्वालिटेटिव रिसर्च में आप ऐसा करते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन डी इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option C, both A and B are the characteristics of qualitative research. Next, consider the following statements. Quantitative research is deductive, qualitative research is inductive and last is quantitative research is not linear. अब इस क्वेश्चन में आपको कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है और हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। सो वन बाय वन हम स्टेटमेंट देखेंगे। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपको गिवन है कि क्वांटिटेटिव रिसर्च जो होती है आपकी वो डिडक्टिव नेचर की होती है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा बिकॉज हमने देखा था कि क्वांटिटेटिव रिसर्च जो होती है आपकी वो डी जी पी होती है, means D for deductive, G for journal theory. आपके पास क्वांटिटेटिव रिसर्च में ऑलरेडी थियोरी अवेलेबल होती है, आपको उस थ्योरी को पी फॉर प्रूफ, प्रूफ करना होता है वो थ्योरी को। सो क्वांटिटेटिव रिसर्च आपकी डिडक्टिव नेचर की होती है, आपको ये याद रखना है, वेरास क्वालिटेटिव रिसर्च जो होती है वो आपकी इंडक्टिव नेचर की होती है। सो इंडक्टिव का क्या मतलब होता है, आपको इस तरीके से याद रखना है, I P G, I for inductive, P for particular observation and G for journal theory. Particular observe, कोई पर्टिकुलर टॉपिक को आपको ऑब्जर्व करना होता है, आपके ऑब्जर्वेशंस पर बेस्ड आपको एक न्यू थ्योरी डेवलप करना होता है क्वालिटेटिव रिसर्च में। सो क्वांटिटेटिव रिसर्च आपकी डिडक्टिव नेचर की होती है और क्वालिटेटिव रिसर्च आपकी इंडक्टिव नेचर की होती है। सो यहाँ पर आपका फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेटमेंट दोनों भी करेक्ट हो गया। देन थर्ड स्टेटमेंट आपको गिवन है कि क्वांटिटेटिव रिसर्च होती है आपकी वो लीनियर नहीं होती है, नॉट लीनियर। अब लीनियर का क्या मतलब होता है? Linear means straight path follow करना और यू कैन से कुछ स्ट्रक्चर फॉलो करना। सो, जैसे हमने देखा था क्वांटिटेटिव रिसर्च में आप स्ट्रक्चर फॉलो करते हो, आप कोई स्टेप्स फॉलो करते हो। आप क्वांटिटेटिव रिसर्च को रैंडमली कैसे भी जिगजैग वे में परफॉर्म नहीं कर सकते हो, क्योंकि आपको क्वांटिटेटिव रिसर्च में थियरी को प्रूफ करना होता है और आपको कुछ स्टेप्स परफॉर्म कर कर उस थियरी को प्रूफ करना होता है। सो क्वांटिटेटिव रिसर्च जो होती है वो आपकी ऑलवेज लीनियर होती है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका थर्ड स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option D, क्योंकि आपका फर्स्ट और सेकेंड स्टेटमेंट करेक्ट है। Next, which of the following includes examples of quantitative variables? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि हमें किस ऑप्शन में क्वांटिटेटिव वेरिएबल्स की एग्जांपल्स गिवन है। सो हम वन बाय वन ऑप्शंस देखेंगे। Option A, age, temperature, income and height. तो यहाँ पर एज, एज आपके पास जो वेरिएबल है, इस वेरिएबल को आप काउंट कर सकते हो, क्योंकि क्वांटिटेटिव वेरिएबल और क्वांटिटेटिव रिसर्च जो डील करती है सो वो नंबर्स को डील करती है और क्वांटिटेटिव रिसर्च में आपके पास जो भी डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में होता है।
सो उसी तरीके से एज, मान लो एज किसी की 20 है, ओके, सो 20 एक नंबर है, सो ये एज एक ऐसा वेरिएबल है जो नंबर्स को इंडिकेट कर रहा है। देन वैसे ही टेम्परेचर, टेम्परेचर भी जैसे 25 डिग्री टेम्परेचर है तो टेम्परेचर भी नंबर्स को इंडिकेट करता है। देन इनकम, इनकम भी नंबर को इंडिकेट करता है। मान लो किसी की इनकम है 50,000 और 60,000, सो ये भी नंबर्स को इंडिकेट कर रहा है। हाइट, हाइट, अ, कितनी है, 5 इंचेस, 6 इंचेस, हाइट भी नंबर को इंडिकेट करती है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा और ऑप्शन है this is the example of quantitative variable. Then आपको ऑप्शन बी गिवन है grade point average. Grade point को भी आप, आ, क्या करते हो, ग्रेड पॉइंट में भी जो भी आपके पास डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में होता है और नंबर्स के फॉर्म में डेटा क्वांटिटेटिव रिसर्च से रिलेटेड होता है कि क्वांटिटेटिव रिसर्च में जो डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में होता है। सो ग्रेड पॉइंट एवरेज को भी आप काउंट कर सकते हो। Then anxiety level, anxiety level को भी आप काउंट कर सकते हो। Then reading performance, reading performance को भी आप नंबर्स, नंबर्स दे सकते हो, आप काउंट कर सकते हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन सी जेंडर, आप जेंडर को काउंट नहीं कर सकते हो क्योंकि जेंडर ये अनकाउंटेबल क्वांटिटी है और वेरिएबल है। वैसे ही रिलीजन, रिलीजन को भी आप काउंट नहीं कर सकते हो। इथनिक ग्रुप, इथनिक ग्रुप जो कि कल्चरल ग्रुप्स होते हैं, कल्चर, इथनिक का मतलब होता है कल्चर से रिलेटेड, सो इसी को भी आप काउंट नहीं कर सकते हो। सो जेंडर, रिलीजन और इथनिक ग्रुप, ये तीनों भी ऐसे वेरिएबल है जिसको आप काउंट नहीं कर सकते हो, जिसको आप मेजर नहीं कर सकते हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा और करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, both A and B are the examples of quantitative variables. So ये रहा आपका क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव वेरिएबल्स का सारे concept. So I hope the concept of qualitative and quantitative research is clear to everyone. और कल के लेक्चर में हम एक न्यू रिसर्च के बारे में स्टडी करेंगे। And thank you for watching this video. See you tomorrow.